Welcome to recipe of the week. आज हम बनाएँगे आलू palak ki sukhi subji. अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक, शेयर और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन पे क्लिक करना भी ना भूले। नॉर्मली हम palak की, palak पनीर बनाते हैं, मूंग दाल palak ki sabji बनाते हैं, तो आज हम आलू palak ki sukhi subji बनाएँगे और इसमें हम बिल्कुल भी लहसुन और प्याज का उपयोग नहीं करने वाले हैं। तो इसके लिए मैंने 250 ग्राम palak की भाजी ली है और इसको मैंने बारीक काट के फिर इसे दो से तीन बार अच्छे पानी से धो के फिर स्ट्रेनर में ले लेके पानी निकल जाए। बाद में मैंने इसे एक बाउल में ले लिया है। दो मीडियम साइज़ के आलू मैंने छिलका निकाल के बारीक टुकड़ों में काट लिया है। सूखे मसाले देख लेंगे तो आधी टीस्पून मैंने हल्दी पाउडर लिया है, एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून धनिया जीरा पाउडर और आधी टीस्पून मैंने गरम मसाला पाउडर लिया है। तड़का लगाने के लिए हम तेल लेंगे, करीब दो टेबलस्पून जितना तेल जाएगा और आधी टीस्पून जीरा लिया है और थोड़ी सी मैंने हींग ली है। स्वाद अनुसार हम नमक लेंगे। तो शुरू करते हैं सब्जी बनाना। तो कढ़ाई मैंने गरम करने के लिए रख दी है और इसमें मैं तेल डाल देती हूँ। तेल अच्छे से गर्म हो जाए, बाद में हम इसमें जीरा और हींग डाल देंगे। जीरे को अच्छे से क्रैकर करना है, अच्छे से चटक जाए, बाद में हम इसमें आलू डाल देंगे। तो अभी हम आलू डाल देते हैं और आलू डालने के बाद हम इसे एक मिनट तक सौते करेंगे। गैस की फ्लेम हमें स्लो ही रखनी है। अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं ढक्कन ढक के एक मिनट तक इसे सौते होने दूँगी। बाद में हम इसको इसमें पानी डाल के फिर इसे हाफ कुक करेंगे, आधा ही पकाएँगे। एक मिनट हो चुकी है तो अभी हम इसमें दो टेबलस्पून जितना पानी डालते हैं और अच्छे से मिक्स करके चार से पाँच मिनट तक इसे पकने देते हैं। हमें आलू आधे पक जाए, बाद में हम इसमें palak की भाजी डाल देंगे। गैस की फ्लेम मैंने स्लो ही रखी थी। चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और अभी आलू आधे पक चुके हैं। तो अभी हम इसमें palak की भाजी जो हमने काट के तैयार की है वो डाल देते हैं। आलू आधे पक चुके हैं तो अभी हम palak की भाजी ऐड कर देते हैं। ये सब्जी ड्राई ही बनने वाली है तो इसमें हम अभी एक्स्ट्रा कोई पानी नहीं डालेंगे और नमक हमें लास्ट में ही ऐड करना है, क्योंकि palak की भाजी में थोड़ा नमक होता है तो हमें अंदाज़ा नहीं रहता है, इसलिए लास्ट में ही हम डालेंगे। अभी ढक्कन ढक के हम इसे चार से पाँच मिनट तक पकाएँगे। चार से पाँच मिनट हो चुकी है, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलू को चेक कर लेते हैं, आलू पक चुके होंगे। आलू पक चुके हैं और palak हमारी आधी पक चुकी है। तो अभी हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और सारे मसाले भी हम डाल देंगे।
जो हमने हल्दी, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला लिया था, वो डाल देंगे। धनिया जीरा पाउडर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे अभी हम पाँच से छः मिनट तक स्लो फ्लेम पे पकाएँगे, जिससे आलू और पालक दोनों ही अच्छे से पक जाएँगे। आलू तो ऑलरेडी पक चुके हैं, लेकिन पालक की भाजी पक जाएँगी और मसाले भी अच्छे से मिक्स हो जाएँगे। तो अभी मैं ढक्कन ढक के पाँच से छः मिनट तक स्लो फ्लेम पे पकाऊँगी। पाँच से छः मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हो ऊपर तेल भी आ चुका है और हमारी सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और मसाले भी अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो अभी मैं गैस बंद कर लूँगी। आलू palak ki sukhi subji तैयार हो चुकी है तो गैस बंद करके मैं इसे सर्विंग बाउल में ले लेती हूँ। गैस बंद कर लिया है और सब्ज़ी को मैंने सर्विंग बाउल में ले लिया है तो तैयार हो गई है हमारी आलू आलू palak ki sukhi subji. आप इसे रोटी के साथ, पराठे के साथ खा सकते हैं और इसमें मैंने बिल्कुल ही लहसुन और प्याज का उपयोग नहीं किया है, फिर भी ये टेस्टी बनती है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए।